व्यष्टि, प्रकरण, अध्ययन, केस स्टडी। इनका मुख्य उद्देश्य कक्षा में छात्रों की सहभागिता को उच्च स्तर पर सुनिश्चित करना होता है। यह विधि उन छात्रों के लिए भी सहायक है जो मांगने के लिए अभी तक केवल पारंपरिक शिक्षण विधियों पर निर्भर रहे हैं। यह उनके मीखने के प्रति दृष्टिकोण में बड़ा परिवर्तन ला सकता है। यह अध्ययन आमतौर पर व्यक्तियों द्वारा एक संगठन के रूप में वास्तविक स्थिति का वर्णन करना, निर्णय लेना, चुनौती का सामना करना इत्यादि है। इस विधि का प्रयोग मुख्यतः मनोविज्ञान, प्रबंधन, जीव विज्ञान, विधिक अध्ययन, लीगल स्टडीज, समाजशास्त्र, इतिहास आदि विषयों में किया जाता है। व्यष्टि अध्ययन के लाभ। एक, यह विधि भाग लेने वालों को विश्लेषण, गंभीर जांच, मूल्यांकन और तर्क वितर्क को व्यक्त करने का अवसर प्रदान करता है। दो, यह विधि निर्णय लेने और समस्या को सुलझाने की क्षमता को बढ़ाती है। तीन, यह छात्रों की सक्रिय सहभागिता को सुनिश्चित करता है। व्यष्टि अध्ययन की सीमाएं। एक, इस विधि को उपयोग में लाने के लिए प्रशिक्षित शिक्षक बहुत कम है। दो, यह अध्ययन सभी विषयों और स्थितियों के लिए उपयोगी नहीं है। पात्र अभिनय या अनुकरणीय या भूमिका निर्वाह, रोल प्लेइंग। शिक्षक छात्रों के ज्ञान वर्धन, मानव संबंधी कौशल और उनकी पारस्परिक और व्यक्तिगत समस्याएं हल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पात्राभिनय प्रविधि में विषय वस्तु से संबंधित साहित्यिक, ऐतिहासिक, वर्तमान या काल्पनिक घटनाओं का नाटकीय रूपांतर किया जाता है। इससे विद्यार्थी अलग अलग पात्रों की भूमिका अदा करता है। इससे उनको प्रत्यक्ष अनुभव होता है और उनके मानवीय कौशल भी बेहतर बनते हैं। पात्र अभिनय के लाभ। एक, यह वास्तविक जीवन की स्थितियों की एक झलक है। दो, यह विधि समूह के प्रत्येक सदस्य की सहभागिता पर बल देती है। तीन, इस विधि में तुरंत प्रतिपुष्टि, फीडबैक प्राप्त हो जाती है। चार, यह विधि निर्णय, समस्या समाधान संबंधी, वार्ता, कार्यक्षमता संबंधी कौशलों को विकसित करती है। पाँच, यह विधि सहभागियों के दृष्टिकोण को बदलने में प्रभावपूर्ण होती है। पात्र अभिनय की सीमाएं। एक, इसके अप्रत्याशित, अनप्रेडिक्टेबल परिणाम भी हो सकते हैं। दो, प्रायः वास्तविक जीवन की परिस्थितियां भूमिका निभाने से अधिक जटिल होती है। तीन, इस विधि में पर्याप्त मात्रा में संसाधनों की आवश्यकता होती है। व्यक्तिगत शिक्षण प्रणाली, पर्सनलाइज्ड सिस्टम ऑफ इंस्ट्रक्शन। शिक्षण की व्यक्तिगत प्रणाली को सामग्री का चयन करने के अलावा सभी विषय वस्तु के लिए उपयोग किया जा सकता है। यह लिखित सामग्री के माध्यम से अवगत करने के लिए सबसे उपयुक्त है। इस प्रणाली में मूलतः पांच तत्व होते हैं। एक, सीखने में निपुणता। दो, आत्मगति। तीन, लिखित सामग्री पर अधिक बल। चार, कुलानुशासक, प्रॉक्टोर। पाँच, व्याख्यान।
व्यक्तिगत शिक्षण प्रणाली के लाभ। एक, इस प्रणाली से शिक्षार्थी को दक्षता प्राप्त होती है। दो, शिक्षार्थी अपनी स्वयं की तय की गई गति से सीखता है। व्यक्तिगत शिक्षण प्रणाली की सीमाएँ। एक, यह तेजी से बदलती पाठ्यक्रम सामग्री, कोर्स कंटेंट्स के लिए उपयुक्त नहीं है। दो, यह प्रणाली मना संचालक, साइकोमोटर और भावात्मक, इफेक्टिव ज्ञान क्षेत्रों के लिए उपयुक्त नहीं है। प्रदर्शन विधि, डेमोन्स्ट्रेशन मेथड। यह विधि सीखने के सिद्धांतों पर आधारित होती है। इस विधि को कक्षा में संज्ञानात्मक, कॉग्निटिव, भावात्मक, इफेक्टिव और मनोप्रेरक, साइकोमोटर उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उपयोग किया जाता है। प्रदर्शन को मौखिक, वर्बल स्पष्टीकरण के संयोजन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यह दृश्य श्रव्य, ऑडियोविजुअल स्पष्टीकरण के लिए आवश्यक हो सकता है। विधि के साथ यह विधि वस्तुओं, विचारों और सभी को समझाने में प्रभावशाली होती है। इस विधि में अपने अवधारणाओं को प्रभावी रंग में एक की विधि उद्देश्यों को संज्ञानात्मक, कॉग्निटिव, भावात्मक, इफेक्टिव और पत्रोणा, साइकोमोटोट ज्ञान क्षेत्र में प्राप्त करने के लिए उपयोगी है। फोन विधि की सीमाएँ। विधि में प्रयोग, एक्सपेरिमेंटल प्रक्रिया में भाग लेने के लिए। शिक्षार्थी केंद्रित पद्धति, लर्नर सेंटर्ड मेथड्स के विधिय विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों को ध्यान में रखकर विकसित को उनकी आपस में व्यक्ति के रूप की विभिन्नताओं को थे ध्यान में रखा जाता है। यह प्रयत्न किया जाता है कि उनकी विभिन्नताओं का एवं कहतर शिक्षा प्रणाली में वांछनीय हद तक समायोजित किया। व्यक्तिगत शिक्षण विधियों का निम्नलिखित वर्णन किया गया है। सपट नियत कार्य या अभिहस्तांकित कार्य, असाइनमेंट। इस विधि का उपयोग छात्रों को विशेष प्रयोजनों, पर्पस के रूप में आता है, जैसे अतिरिक्त जानकारी प्राप्त करना, सर्वेक्षण करना और अन्य मन्याओं को सुलझाना इत्यादि। इसमें शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका रहा है। शिक्षक कार्य की योजना तैयार करते हैं और उस कार्य के मटब में जानकारी इकट्ठा करने के लिए छात्रों का मार्गदर्शन करते हैं। यह किसी भी विषय पर तैयार की जा सकती है, लेकिन यह ऐसी होनी चाहिए कि छात्र उसे मात्र पुस्तकों से ही अनुकृति, कॉपी न कर सके। नुपूर्ण नियत कार्य के लाभ। एक, इस विधि में छात्रों को स्वतंत्र रूप से कार्य करने में सहायता मिलती। दो, यह विधि छात्रों की विश्लेषणात्मक क्षमताओं और समस्या समाधान की क्षमता को बढ़ाने में सहायता करती है। तीन, यह विधि छात्रों को और अधिक रचनात्मक बनने का के लिए प्रेरित करती है। नियत कार्य की सीमा।
एक, यदि कार्य को सावधानी से आयोजित न किया जाए तो छात्र एक दूसरे की सामग्री की अनुकृति कर सकते हैं। दो, देशित निर्देश, प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शंस। तीन, शत निर्देश शिक्षण की उच्च संरचित प्रणाली, हाईली स्ट्रक्चर्ड के लिए एक सामान्य शब्द है, पांगी आत्मगति, सेल्फ पेस के तार्किक क्रम, लॉजिकल स्टेप्स पर आधारित होता है। इसमें शिक्षार्थी प्रत्येक चरण के बाद तुरंत प्रतिपुष्टि, फीडबैक प्राप्त कर सकते हैं। चार, कपादेशित निर्देश के लाभ। पाँच एक, यह नियमित रूप में प्रतिपुष्टि के लिए। छह दो, यह शिक्षार्थी की सक्रिय सहभागिता को सुनिश्चित करता है और यह किसी भी विषय के लिए उपयोग किया जा सकता है। सात, क्रमादेशित निर्देश की सीमा। एक, इसमें कुछ समय बाद शिक्षार्थी की प्रेरणा कम हो सकती है। कंप्यूटर आधारित शिक्षण, कंप्यूटर बेस्ड टीचिंग। कंप्यूटर आधारित शिक्षण का संबंध कंप्यूटर के उपयोग के साथ सीखने की प्रक्रिया में सूचना के प्रकार से है। कंप्यूटर में किसी पुस्तक या वीडियो टैप की तुलना में अधिक शीघ्रता में और सही जानकारी प्रदान करने एवं छात्रों की आवश्यकता अनुसार प्रतिपुष्टि देने की क्षमता होती है। क्रमादेशित निर्देश के लाभ। एक, इसमें अन्य विधि की तुलना में अधिक लचीलापन और बेहतर नियंत्रण होता है। दो, इस विधि को अभ्यास, सिमुलेशन और मॉडलिंग इत्यादि में प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। क्रमादेशित निर्देश की सीमाएं। एक, यह अवैयक्तिक, इम्पर्सनल और महंगा है। परस्पर संवादात्मक वीडियो, इंटरैक्टिव वीडियो। शिक्षण की इस विधि को मनोज्ञानात्मक, मनोप्रेरणा और भावात्मक उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए नियोजित किया गया है। यह विधि शिक्षार्थी को किसी विषय से संबंधित जानकारी क्रमरहित ढंग में रैंडमली उपलब्ध करने में सहायक होती है, जिसमें शिक्षार्थी अपने कार्य के परिणामों के बारे में तत्काल प्रतिपुष्टि प्राप्त कर सकते हैं। इंटरैक्टिव वीडियो का मार वीडियो अनुकरण के अनुभव के साथ साथ वास्तविक छवियों के रूप में अधिक संख्या में वीडियो प्रस्तुतियों से है। परस्पर संवादात्मक के लाभ। एक, इंटरैक्टिव वीडियो दृष्टिकोण व्यक्ति की निर्णय लेने की क्षमता को बढ़ाता है। परस्पर संवादात्मक की सीमाएं। एक, इस विधि में काफी समय लगता है और संसाधनों की विशेष आवश्यकता होती है। मुक्त अधिगम, ओपन लर्निंग। यह शिक्षण प्रदान करने की लचीली विधि है। इसमें शिक्षार्थी को सीखने के लिए मानवीय संसाधनों, सामग्री, उपकरण, आवास और यहाँ तक कि कक्षा की भी आवश्यकता नहीं होती है। इस विधि में शिक्षण के लिए प्रवेश पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। मुक्त अधिगम के लाभ। एक, यह निधि शिक्षार्थियों को सौंखने के लिए सभीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करती है। मुक्त अधिगम की सीमाएं।
एक या विधि भावात्मक अफेक्टिव शिक्षण उद्देश्यों और मनी प्रेरणा साइकोमोटर प्राप्त करने के लिए उपयुक्त नहीं है। दो एम विधि में समय, विशेषज्ञता और संसाधनों की आवश्यकता होती है और यह विषयों के तेजी से बदलते स्वरूप के लिए उपयुक्त नहीं। एक सतत अनुकरण सिमुलेशन मेथड। अनुकरण को शायद शिक्षण की प्रविधि कम और प्रशिक्षण की विधि कहना अधिक उचित होगा। इस प्रविधि में ऐसी कृत्रिम परिस्थितियां वेदा की जाती हैं जो कि वास्तविक स्थितियों से बहुत मेल खाती हैं। इसके बाद प्रशिक्षुओं या शिक्षार्थियों को उन परिस्थितियों में प्रशिक्षित किया जाता है। उदाहरण के लिए पायलट और अंतरिक्ष यात्रियों का प्रशिक्षण कृत्रिम स्थितियों में होता है। विधि में मशीनरी, उपकरण आदि पर अधिक पूंजी निवेश की आवश्यकता होती है, लेकिन सामान्य व्यय रूटीन एक्सपेंडिचर कम होता है। इस विधि में सुरक्षा पहलुओं का विशेष ध्यान रखा जाता है। अनुमाना या अन्वेषण विधि ह्यूरिस्टिक मेथड। प्रायः अनुमानी या अन्वेषण विधियों का एक ही अर्थ माना जाता है। अन्वेषण विधि को मुख्यतः प्रोफेसर आर्मस्ट्रांग आर्मस्ट्रॉन्ग के द्वारा प्रतिपादित किया गया। इस विधि में छात्र असहायता प्राप्त अनएडेड प्रयागने द्वारा समस्या का समाधान करते हैं। चूंकि इस विधि से छात्रों में को भावना स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी विकसित होनी है, ये केवल ज्ञान गण ही नहीं करते बल्कि ज्ञान के आविष्कारक भी बन जाते हैं। इस विधि शिक्षण का मुख्य उद्देश्य विज्ञान, गणित, व्याकरण आदि के बारे में ज्यादा तथ्य प्रदान करना नहीं है, अपितु छात्रों को यह सिखाना है कि कैसे इन विषयों का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। अन्वेषण विधि के लाभ। एक, यह विधि स्वयं सीखने के दृष्टिकोण को बढ़ावा देती है। अन्वेषण विधि की सीमा। एक, इस विधि में वास्तविक ज्ञान पर ज्यादा ध्यान केंद्रित नहीं किया जाता है। ऐतिहासिक खोज विधि डिस्कवरी मेथड। अनुमानी विधि में ही मिलती जुलती एक और विधि है जिसको हम खोज फाफ्ट डिस्कवरी मेथड कहने हैं। इसका प्रयोग अधिकतर सामाजिक विषयों में तथ्यों के ज्ञान के लिए किया जाता है। इसका संबंध प्राचीन घटनाओं में होता है, जबकि अन्वेषण विधि वैज्ञानिक विषयों एवं वर्तमान में संबंधित है। विभेदित अनुदेश डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन। विभेदित अनुदेश शिक्षण की गतिशील, डायनामिक एवं सक्रिय विधि है। इस विधि में शिक्षक सिखाने के लिए विभिन्न योजनाओं और तरीकों का उपयोग करते हैं। यह विधि बड़े समूह, लघु समूह और व्यक्तिगत अनुदेशों का संयोजन कॉम्बिनेशन है। इसमें गुणात्मक पहलुओं की अपेक्षा मात्रात्मक पहलुओं को अधिक महत्व दिया जाता है। यह विभिन्न बुद्धिमत्ताओं को समायोजित करने के लिए कई दृष्टिकोणों का उपयोग करता है। यह विधि छात्र केंद्रित होती है, अर्थात इसमें शिक्षण का पाठ्यक्रम प्रासंगिक, रोचक और सक्रिय होता है। यह शिक्षण का एक संगठित और सुनियोजित तरीका है। मिश्रित अधिगम ब्लेंडेड लर्निंग।
इस शब्द का उद्गम संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ। इसकी कोई एकल शुद्ध परिभाषा नहीं है। मिश्रित अधिगम ऑनलाइन शिक्षण को प्रत्यक्ष परंपरागत आमने सामने के शिक्षण में जोड़ता है। यह विभिन्न दृष्टिकोणों को शिक्षा शास्त्र या शिक्षण के संयोजन के रूप में भी परिभाषित करता है। उदाहरण के लिए, स्वयं पुस्तक, सहयोगी या आंच पर आधारित अध्ययन। मिश्रित अधिगम का मुख्य लक्ष्य है वितरण के तौर तरीकों के संयोजन के अनुभव द्वारा कुशल और प्रभावी शिक्षा प्रदान करना। शिक्षण सहायक सामग्री, टीचिंग एड्स। अध्यापन के दौरान पाठ्य सामग्री को समझाते समय शिक्षक जिन जिन सामग्रियों का प्रयोग करता है, वह महायक सामग्री कहलाती है। किंतु आधुनिक शिक्षा प्रणाली में सहायक सामग्री के संबंध में कई नवाचार हुए हैं, जिनकी सहायता में अध्ययन को रोचक व प्रभावपूर्ण बनाया जा सकता है। इन सामग्रियों द्वारा सीखा ज्ञान न केवल छात्रों में उत्साह जागृत करता है, वरन सीखे हुए ज्ञान को लंबे समय तक अपने स्मृति पटल में मंजोए रख सकता है। सहायक सामग्रियों के प्रयोग के समय शिक्षक भी अपने अध्यापन के प्रति उत्साहित रहता है। परिणामस्वरूप कक्षा का वातावरण सदैव सकारात्मक बना रहता है। कार्टर ए गुड के अनुसार, कोई भी ऐसी सामग्री जिसके माध्यम से शिक्षण प्रक्रिया को उद्दीप्त किया जा सके अथवा श्रवणेन्द्रिय संवेदनाओं के द्वारा आगे बढ़ाया जा सके, यह शिक्षण सामग्री कहलाती है। शिक्षण सहायक सामग्रियों के प्रकार। टाइप्स ऑफ टीचिंग एड्स। तकनीकी के आधार पर सॉफ्टवेयर, इसमें चित्र, ग्राफ, चार्ट, पुस्तक, मानचित्र इत्यादि आते हैं। हार्डवेयर, इसके अंतर्गत radio, television, record player, epidiascope, projector इत्यादि आते हैं। तालिका एक दशमलव छह शिक्षण सहायक सामग्रियों के प्रकार। शिक्षण महायक सामग्री, श्रव्य साधन, दृश्य साधन, श्रव्य दृश्य साधन, रेडियो, चार्ट, चलचित्र एवं सिनेमा, टेप रिकॉर्डर, मानचित्र, समाचार, ग्रामोफोन या सिग्वाफोन, प्रतिमान, फिल्म स्ट्रिप प्रोजेक्टर, ग्राफस, चित्र एवं रेखाचित्र, पत्र पत्रिकाएं, फ्लैश कार्ड्स, टेलीविज्ञान, श्यामपट्ट, वास्तविक पदार्थ, संवाद सामग्री, श्रव्य साधन, ऑडियो।